साथियों, ये हमारी javascript की सीरीज चल रही है और इसमें हम आपको करवा रहे हैं ऑपरेटर्स, जिसमें हम आज सीखेंगे assignment operators के बारे में। इनको हमने दो भागों में डिवाइड किया है, सिंपल और कंपाउंडिंग। इन दोनों में क्या डिफरेंस है, किस प्रकार हम इनका यूज़ करेंगे, ये सारा जानेंगे इस वीडियो में। तो इसमें अंत तक बने रहिएगा। नमस्कार साथियों, मेरा नाम है मनोज कुमार और आप देख रहे हैं computer Gyan Guruji चैनल। तो चलिए सीख लेते हैं। तो मैंने अपनी पहले वाली फाइल ओपन कर ली है जहाँ पे हमने आपको बताया था अर्थमेटिक Operators के बारे में। आज हम बात कर रहे हैं असाइनमेंट की। इसको हमने दो भागों में बांटा है। किस प्रकार बांटा है, देखो, एक तो सिंपल सिंपल असाइनमेंट होता है इक्वल के साथ, जैसे हमने करना है ए इक्वल टू बी, और कंपाउंडिंग के अंदर होता है प्लस इक्वल टू। ये प्लस इक्वल टू को कैसे लिखते हैं, इसको हम सिंपल फॉर्म में मैं आपको समझाऊं कि मान लीजिए हम यहाँ पे करें A equal to A plus B, ये सिंपल फॉर्म होती है कि ए बराबर ए प्लस बी हो गया। लेकिन इसको हम कंपाउंडिंग फॉर्म में लिखेंगे तब हम इसको लिख सकते हैं A plus equal to B. एक बार करके देखते हैं इसका एग्जाम्पल। देखिए मैं यहाँ पे इसको हटा देता हूँ, ठीक है। मैंने वैल्यू लिखी है सिक्स और टेन, यानी कि ए का टेन और बी का सिक्स। अब मैं यहाँ पे यूज़ करता हूँ A plus equal to B और क्लोज कर देते हैं। इसको मैं सेव करता हूँ और यहाँ पे आके मैं करता हूँ इसको रिफ्रेश। देन अभी यहाँ पे क्या रिजल्ट आ रहा है, सिक्सटीन आ रहा है, टेन और सिक्स, सिक्सटीन। हमने तो इसको नहीं बताया ए को और बी को जोड़ना है क्योंकि यहाँ पे ए की वैल्यू ले रहा है ना। तो इस तरह को बोलते हैं हम कंपाउंडिंग असाइनमेंट। और सिंपल असाइनमेंट हम किस प्रकार लिखते हैं, सिंपल असाइनमेंट में हम सिंपल से लिखेंगे A equal to A plus B, ये लिखते हैं सिंपल में, सेव कर देंगे और यहाँ पे आके करते हैं रिफ्रेश। देन देखो अभी भी सिक्सटीन है। तो ये सिंपल फॉर्म है और इसको कंपाउंडिंग फॉर्म में लिखने के लिए हमको ये ए प्लस बी करने की जरूरत नहीं है, यहीं पे हम प्लस कर देंगे, प्लस इक्वल टू बी। और यदि माइनस करना है तो उसकी सिंपल फॉर्म होती है a equal to A minus B. लेकिन हम यहाँ पे क्या लिख देंगे, देखिए मैं यहाँ पे बार बार रिफ्रेश करता हूँ, उसके लिए मैं क्या करूँ, ये ऑटो रिफ्रेश होता रहे हमारा पेज, तो यहाँ पे मैं मेटा टैग लगा देता हूँ। और मेटा टैग के लिए मैंने HTML में वीडियो डाला है, आप वो देख सकते हैं। मैं करता हूँ यहाँ पे मेटा एच टी टी पी के साथ मैं करूँगा इक्यू, और ये टैग आप सीख सकते हैं HTML का, ऊपर आई बटन में आपको लिंक मिल जाएगा इसका, ठीक है। अब मेरे को यहाँ पे आके रिफ्रेश करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, मैं जैसे यहाँ पे सेव करूँगा ऑटोमेटिक ये फाइल सेव हो जाएगी। तो माइनस करना होगा तो हम उसको असाइनमेंट किस प्रकार देंगे, हम यहाँ पे प्लस की जगह ओनली माइनस यूज़ करेंगे और इसको सेव कर देंगे इस फाइल को। तो सेव करने के तुरंत तीन सेकंड बाद ये पेज हमारा रिफ्रेश हो जाएगा। अभी नहीं हुआ है, ऑटोमेटिक रिफ्रेश होना चाहिए था। हम रिफ्रेश करते हैं, देखो यहाँ पे चार बच गया, तो ये माइनस हो गया। कैसे माइनस हो गया, इसको मैं सिंपल फॉर्म में लिखता हूँ। मैं यहाँ पे करता हूँ A equal to A minus B, ये होगी इसकी सिंपल फॉर्म। इसको हम सेव करेंगे, देन रिजल्ट अभी भी देखो हमारा फोर है क्योंकि पेज ऑटोमेटिक रिफ्रेश हो रहा है। या फिर हम इस सिंपल फॉर्म को इस प्रकार से लिखें, A multiply equal to B, और इसको मैं सेव करता हूँ, कंट्रोल एस सेव, तो देखो वहाँ पे रिफ्रेश हो गया, कितना आ गया साठ, मल्टीप्लाई का काम कर रहा है। डिवाइड करना चाहते हैं हम डिवाइड कर सकते हैं, यहाँ पे ओनली हम करेंगे डिवाइड इक्वल टू, सेव करेंगे, देन वो पेज रिफ्रेश होगा तीन सेकंड बाद, तो 1.66 डिवाइड हो जाएगा। तो उम्मीद करूंगा assignment operators आपको समझ में आ गया होगा। इसी प्रकार नॉलेजेबल अच्छी अच्छी वीडियो देखते रहने के लिए हमारे साथ बने रहिए। आई होप वीडियो आपको जरूर अच्छा लगा होगा। हमें कमेंट्स में बताएं, हमारे वीडियोज़ को हम दोस्तों में शेयर करें, हमें लाइक करें, और यदि नए हैं हमारे चैनल पे तो हम सब्सक्राइब भी जरूर कर लें।